हेलो आज मैं आपको बताऊंगा कि configuration के help से पीरिड और ग्रूप कैसे find out करते हैं तो यहां पर मैंने element फ्लेरोवियम लिया है जिसका atomic no.114 है इसका configuration मैंने निकाला है जो की है redon 86 हम लोगों ने ले लिया उसमें से फिर इसका आगया configuration ऐसा है 7s2-5f14-6010-7p2 अब हमें इसका फिरेड निकाला है जो एसका unit 7 है वह इसका पिरेड होज़ा है तो इसको हम लोगों यहां पर लिख ही है फिर अभी हम इसका ग्रूप धूनने की कौन से ग्रूप में 10 है हम F नहीं लेंगे क्योंकि हमारे पास इतने ग्रूप अभी इतने ग्रूप है नहीं इसलें एक को नहीं लेंगे तो अभी हम SPD नहींगे सिर्फ तो हमारा ऐसा होगा अँप सारे numbers को प्लस कड़ेंगे तो टू प्लस टू फोर फॉर निटेन फॉर्टीन तो इसका फेरोवियम पडिन Katrina ओजाए तो प्लेरोवियम प्रींद्व बमब शेकर नुम्ब सेवन में आता है व salah अभ यहम लेंगे वैनेडियम तो मेनेडियम का जिसका अटोमिक 23 है अब हम इसका configuration निकालेंगे जो कि यह आरगे नेटिन उसमें सहट गया अब आगे का देखिए 4S2 3D3 तो अब इसका कि पीरिड होगा जो हमारा एसका unit digit है मुसको लेंगे जिसका पीरिड हो जाएगा फूर इसका विनेडियम का ग्रूप हो जाएगा और एस और डी अब हमार पास ना के पी भी नहीं है और एफ की तो जरुवत ही नहीं तो हमार पास पी नहीं तो छोड़िए उसको रहन देजे अब एस और डी की जो नमबर सिंको प्लस कर दीजे तो 2 प्लस 3 5 एक ग्रूप नमबर इसका फाइव जानी वेनेडियम जो है जो वेने उसमें से हटा लिया अब आगे का ऐसा है 3s2 3p5 अब हमें हमें इसका पीरेट चाहिए जो कि एसका जो यूनिट डीट है वह उसका पीरेट हो जाएगा 3 अब हमें इसका ग्रूप चाहिए जो कि होगा अब फिर से हमारे पास S और P हैड ना कि D है और F नहीं है चले ठीक हमक पी का नंबर उसे प्लेस करने है तो टू प्लेस है सेवें तो इसका ग्रूप हो जाएगा सेवें यानि क्लोरीन जो है जिसका अटॉमिक नंबर सेवेंट इन और थार्ड पिरियेड के कि सेवेंध ग्रूप में आता है थैंक्यू